नमस्ते, राम राम, मैं देवांशु। आज मैं ओरछा की जो छतरियाँ हैं उनके दर्शन करने के लिए आया हूँ और ये ओरछा में चतुर्भुज मंदिर के पास मधुकर शाह और उनके उत्तराधिकारियों के द्वारा बनवाई पंद्रह छतरियाँ यहाँ पर दिखाई देती हैं। अत्यंत ही सुंदर, अलंकृत, सुघड़ और सुविशिष्ट। आप ये देखिए, इन्हें बहुत अच्छे तरीके से इनका रख रखाव भी किया गया है। इनका स्थापत्य जब आप देखते हैं तो ये मूलतः एक अधिष्ठान जगती जिसे कहते हैं, उसके ऊपर ये शुरू में जो है प्रासाद के रूप में ये इनको आधार दिया जाता है, फिर ऊपर जो है अष्टकोणीय शिखर इसका ऊपर उठता है और उसे आप एक नागर शैली के जो मंदिर होते हैं उसी रूप में आप देखते हैं। इन शैलियों को, इन छतरियों को बहुत ही सुरुचिपूर्ण ढंग से बनाया गया था और ये अपने आप में संपूर्ण भारत या संपूर्ण इस बुंदेलखंड चंबल के क्षेत्र में अति विशिष्ट स्थान रखती हैं, क्योंकि ऐसी छतरियाँ एक साथ इतनी छतरियों का समूह नहीं दिखाई पड़ता है। ये एक मंदिर और स्मृति स्थल के रूप में याद किए जाते हैं। इनका होना जो है एक विशिष्ट परंपरा जिसे हम कहते हैं उसको जीवंत रखता है और हम यहाँ आकर के अपने इतिहास से परिचित होते हैं। यहाँ आप अलग-अलग क्षेत्रों में जब आप घूमते, जैसे मेरे सामने आप देखते हैं वह एक महल जैसा दिखाई देता है, उसके बगल में एक भिन्न वास्तु कला का नमूना सामने आता है और अधिकांश जो छतरियाँ हैं वे मूलतः मंदिर रूप में स्थापित की गई हैं, जिनके शिखर के ऊपर आप आमलक और कलश भी देखते हैं। ये इतना सुंदर और इतना विशिष्ट स्थल है और इसे इतना वेल मेंटेन रखा गया है कि यहाँ आने के बाद मन आह्लादित हो जाता है। मैं सभी लोगों से आग्रह करूँगा कि ओरछा आएँ तो इन छतरियों को अवश्य देखें और बेतवा नदी के तट पर बेतवा नदी के जल का जल में स्नान भी कर सकते हैं और वहाँ से आप इन दर्शनीय स्थलों को देखने का सुख भी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे मेरे सामने ये जो छतरी है, सबको कहीं ना कहीं अलग-अलग रूप दिया गया है, कहीं-कहीं थोड़ी-थोड़ी अलग-अलग विशिष्टताएं दिखती हैं, भिन्नताएं दिखती हैं, जिससे पता चलता है कि सभी एक जैसे होकर भी कुछ अलग हैं। इन्हीं शब्दों के साथ मैं विदा लेता हूँ और अपनी भाव यात्रा को जारी रखूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद। प्रणाम।